So hey guys and welcome back to my channel. तो आज हम लोग Semiconductors पढ़ेंगे जो class 12 Physics में है और ये जेईई मेंस के सिलेबस में, जेईई एडवांस के सिलेबस में नहीं है और बोर्ड्स के सिलेबस में। तो हम इस चैप्टर को जेईई मेंस तक कवर करेंगे और बोर्ड्स का भी पार्ट में बता दूंगा और जो बोर्ड्स में नहीं है मैं वो भी बताता चलूँगा। तो चलिए इस चैप्टर को हम नोट्स से पढ़ेंगे और इस नोट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो Semiconductors जो इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में आता है कॉलेज में, हम लोग को पढ़ना होगा आगे, लेकिन अभी हम लोग को सिर्फ सेमीकंडक्टर नाम से पढ़ना है। तो ये है क्या? लेस कंडक्टिंग देन कंडक्टर, मतलब कि जो कंडक्टर्स होते हैं जैसे कि मेटल, जो कॉपर हो गए, सिल्वर, ये सबसे वो कम कंडक्टर है। And more conducting than insulator, जैसे प्लास्टिक्स, वुड्स, ये सबसे ये ज़्यादा कंडक्ट करते हैं। तो ये सबसे ये ज़्यादा कंडक्टिंग है, तो मतलब ये कहीं बीच में लाई करते हैं। मतलब जो कंडक्टर होते हैं उनसे ज़्यादा सेमीकंडक्टर का रेजिस्टेंस होता है और सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस इंसुलेटर का होता है। तो इलेक्ट्रिसिटी को मतलब कि सेमीकंडक्टर कंडक्टर से कम कंडक्ट कर पाता है, लेकिन इंसुलेटर से ज़्यादा कंडक्ट कर पाता है। तो होप आप लोग समझ रहे होंगे। तो मतलब तो सेमीकंडक्टर का आखिर यूज़ क्या है? Semiconductors का यूज़ ही क्या है? अगर इन, इंडक्टर हम लोग के पास है, कंडक्टर और इंसुलेटर है, तो हम लोगों को आगे पता चलेगा। सेमीकंडक्टर आखिर है क्या, मतलब उसका टेम्परेचर से वेरिएशन एक बार देख लेते हैं। टेम्परेचर जब इंक्रीज करता है तो रेजिस्टेंस सेमीकंडक्टर का घटता है और कंडक्टिविटी बढ़ता है। अभी के लिए इतने याद रख लीजिए, लेकिन आगे के चैप्टर में हम लोग इसका रीज़न भी जान पाएंगे डेप्थ में। लेकिन सेमीकंडक्टर क्या होता है, टेम्परेचर इंक्रीज करने पे इसका रेजिस्टेंस कम होता है, मतलब वो इलेक्ट्रिसिटी को कम रेजिस्ट करता है और कंडक्ट ज़्यादा करता है अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे। ओके, अब इसका एक हम लोग का फ़ायदा दे यहाँ पे देखते हैं क्या होता है सेमीकंडक्टर का फ़ायदा। So resistance conductance of semiconductor can be controlled and even can by thousand times by incidenting light, heating, mixing some impurities. मतलब लाइट गिरा के या हीट करके या सम इम्प्योरिटीज़ को मिला के हम लोग सेमीकंडक्टर के कंडक्टेंस और रेजिस्टेंस को कंट्रोल कर सकते हैं। इवन उसको वन थाउजेंड टाइम्स तक कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब एक हज़ार गुना बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं। तो कितना फ़ायदे की बात है कि हम लोग अपने मन हिसाब से उसका रेजिस्टेंस कुछ भी कर सकते हैं और कंडक्टेंस कुछ भी कर सकते हैं। यही सेमीकंडक्टर का बहुत बड़ा खासियत होता है।
सो नेक्स्ट है energy diagram of single atom. Energy diagram हम लोग इसका देखते हैं, इसका आगे यूज आएगा इस चैप्टर में, तो हम लोग इसको समझ लेते हैं। वैसे ही एटॉमिक स्ट्रक्चर में क्लास 11 में पढ़ना था फर्स्ट चैप्टर में। सो, इसको हम लोग डिनोट करते हैं कैपिटल यू से, और इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी इसको हम लोग कहते हैं, और जिसका वैल्यू होता है K Q one Q two by R. तो अगर हम लोग एक एटम का लें तो एटम में जो बीच में होता है उसका चार्ज होता है जेड ई और इलेक्ट्रॉन का होता है ई। तो इसका क्या हो जाएगा K Z E into E upon R. तो इसका इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल कितना आया K Z E square by R. तो जब यहाँ पे आर हम लोग बढ़ाते हैं तो यू हमारा डिक्रीज करता है। इस, इसके हिसाब से देखिए आर हम लोग जब बढ़ाएंगे तो you decrease करेगा। सो, इसका ग्राफ अगर बनाया जाए तो ग्राफ ऐसे बनता है you versus are का, और ये नेगेटिव साइन है इसीलिए ग्राफ नीचे बनता है, और ये कुछ इस प्रकार का बनता है। वन एस एटम के लिए ऐसे, टू एस के लिए ऐसे, मतलब ऑर्बिटल के लिए टू पी ऑर्बिटल के लिए three P, three S orbital के लिए, सब ऑर्बिटल के लिए डॉट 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 यहाँ तक। तो ये इसका एक रफ आइडिया हम लोग ले लेते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। सो, उस समय हम लोग ने एक सिंगल एटम का देखा था, अब हम लोग देखते हैं दो क्लोजली प्लेस्ड एटम्स के बीच का एनर्जी डायग्राम। तो अभी आप लोग कंफ्यूज नहीं होइए मैं एनर्जी डायग्राम बीच में कहाँ से ले आया, एनर्जी डायग्राम का धीरे धीरे कनेक्शन मैं लिंक करवा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वैसे ही एटम बन गया दो, तो दोनों का जो एनर्जी डायग्राम होगा वो कुछ ऐसा बनेगा, और एक पॉइंट पे ये थोड़ा सा ओवरलैप भी करेगा, ठीक है। और ये वो सिनेरियो है जब दो एटम, जो दो एटम वो क्लोजली नहीं है, अभी दूर पे रखे हैं, लेकिन जब उसको क्लोज लाएंगे तब क्या होगा वो हम लोग अभी आगे देखते हैं। सो देखिए, if we bring these two atoms close, outermost shells will overlap. मतलब कि अगर हम लोग उन दोनों को क्लोज ले आएंगे तो उनके जो बाहर वाले ओ, ये शेल थे वो ओवरलैप कर जाएंगे। Any electron in these outermost shells will be in influence of both atoms now. मतलब कि जैसे हम लोग ने क्लोज लाया तो क्या हुआ कि उसके जो आउटर मोस्ट शेल थे वो ओवरलैप हो गए और वो एक शेल बन गया ओवरलैप करके, और जो इलेक्ट्रॉन था वो अब इस एटम का भी रहा और इस एटम का भी रहा। मतलब ये इलेक्ट्रॉन अब दोनों एटम के बीच में घूमेगा क्योंकि बाहर वाला तो ओवरलैप कर गया। तो इसका एनर्जी डायग्राम कुछ ऐसा बनता है, U versus आर का ग्राफ ऐसा बनता है और ये एक पॉइंट पे आके ओवरलैप करता है, इस पॉइंट पे। तो इस पॉइंट का हम लोग आगे मतलब समझेंगे, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है और ये इसका मतलब यू और आर ग्राफ ऐसा बनता है। अब हम लोग देखते हैं मल्टीपल एटम्स के लिए क्या होता है। सो, अब हम लोग समझेंगे energy diagram of a crystal. Crystal मतलब large number of closely placed atom. अभी तक हम लोग ने एक देखा, दो देखा, हम लोग बहुत सारे एटम्स का देखते हैं क्या होता है। अब यहाँ से बहुत चीज़ें क्लियर हो जाएंगी सेमीकंडक्टर से लेके सब चीज़ यहाँ पे अब लिंक होने वाला है। तो अगर हम लोग सब एटम को क्लोज ले आए और ये थ्री डी में है, ये इधर है, इसके पीछे भी एक एटम होगा, इसके भी पीछे एक एटम होगा, इसके भी पीछे एटम होगा, इसके भी पीछे एटम होगा, मतलब सब एकदम सजा के रखा हुआ है थ्री डी में। तो इसको मैं लीनियर ऐसे फोटो में दिखा रहा हूँ ताकि समझ में आए। तो इसके आउटर मोस्ट सारे ओवरलैप हो जाएंगे और ये जो इलेक्ट्रॉन है ये सब एटम से शेयर होगा। तो ये दिख रहा है ये इलेक्ट्रॉन बहुत दूर तक जा सकता है, यहाँ पे था पहले, अगर दूर था तो सिर्फ यही एटम के चारों बगल घूम रहा था, लेकिन अब ये इलेक्ट्रॉन इधर से लेके इधर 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 जहां मन वहां जा सकता है। और ये थ्री डी में क्रिस्टल है तो एक कोना से दूसरे कोना में ये इलेक्ट्रॉन घूम सकता है। तो इसको बोलते हैं कंडक्शन इलेक्ट्रॉन, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन कंडक्ट कर सकता है, क्योंकि ये बहुत दूर तक एक एनर्जी को अपने साथ लेके जा सकता है। और ये जो इसको बोलते हैं कंडक्शन बैंड एनर्जी। और ये जो इलेक्ट्रॉन है, जो अंदर में इलेक्ट्रॉन है, ये बाउंडेड इलेक्ट्रॉन इसको कहते हैं, bound, bounded electron are in valence bond. और ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते। तो इसका हम लोग अगर you versus are graph बनाए वापस से, ये यू, ये यू, यू और ये यहाँ पे आर। तो अगर हम लोग you versus are graph बनाए तो पता चलेगा कि वैसे ही जैसे दो शेल में हो रहा था वैसे तो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे अब इससे भी हो रहा है, इससे भी हो रहा है, तो सब ये जो लैप कर रहा है ओवरलैप, एक पॉइंट के बाद ये दोनों मैच कर रहा है, और ये जो बीच में रीजन बना इसको बोलते हैं कंडक्शन बैंड। मतलब कि इसके अंदर वाले जो भी इलेक्ट्रॉन होंगे वो सब इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेंगे। तो अब होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा बहुत सारा चीज। नेक्स्ट इसका थोड़ा एक्सप्लेनेशन पढ़ लें। Electrons in overlapping region of orbitals in lattice structure are free to move. वही मतलब इलेक्ट्रॉन जो ओवरलैपिंग रीजन में था वो फ्री था मूव होने के लिए। इन वो लैटिस, पूरे लैटिस में, मतलब पूरे क्रिस्टल में। These electrons are known as free electrons, इसको फ्री इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं, और conduction electrons. These electrons are responsible for conduction, transfer of charge, heat and electricity. Electrons in inner shells are known as bounded electrons और वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स। सब तो मैंने आपको बता दिया, बस ये लिखा हुआ है नोट्स में।
तो इसी के बाद हम लोग को अब नेक्स्ट पढ़ना था comparison of energy levels single atom versus solid lattice. मतलब कि जो हम लोग सिंगल एटम का पढ़ें और जो सॉलिड क्रिस्टल का पढ़ते हैं जिसमें बहुत सारे एटम होते हैं। तो पहले सिंगल एटम का देख लेते हैं। तो सिंगल एटम में क्या है कि सिंगल सिंगल इसका ये बनता है orbital three P, three S, two P, two S, one S ऐसे। लेकिन सॉलिड लैटिस में जब बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं तो वो ऐसा नहीं बनता है, वो कुछ इस प्रकार बनता है, one S, two S, two P, three S, three P. और ये एक मतलब कि ये एक सिंगल लाइन नहीं बनता, ये एक रीजन बनता है। वही रीजन जो कंडक्शन रीजन था, जो मतलब दो ओवरलैप ऐसे करके जो ग्राफ ओवरलैप कर रहा था, और जो ये रीजन था वही यहाँ पे ये है। रिलेट आप लोग कर लीजिए। तो ये, ये मतलब इस पूरे एनर्जी के अंदर यहाँ पे जो भी इलेक्ट्रॉन होंगे वो सब एनर्जी कंडक्ट करेंगे। अब जो हम लोग ने लास्ट पेज में पढ़ा उसका हम लोग सिग्निफिकेंस देख लेते हैं कि वो हम जाने क्यों। तो देखिए फर्मी एनर्जी, हम लोग सोडियम का एग्जांपल लेते हैं जिसका Z होता है 11। तो one S two, two S two, two P six, three S one और एस वन हाफ फील्ड है। अब इसका देखिएगा सिग्निफिकेंस जो हम लोग ने लास्ट पेज में पढ़ा था। तो at zero kelvin, zero kelvin temperature में आखिर हो क्या रहा है, तो देखते हैं। तो वैसे ही मैंने शेल बना दिए पूरे three P, three S, two S, two P, two S, one S, पूरा ऐसे एनर्जी बैंड बना गया। अब थ्री एस तो यहाँ पे हाफ फील्ड था, तो यहाँ पे जो थ्री एस होगा उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन होगा वो आधा ही होगा और आधा खाली होगा, तो इसको बोलते हैं हाफ फील्ड। और जो उसके ऊपर होगा थ्री पी, तो एक्चुअली यहाँ पे थ्री पी जीरो है, तो थ्री पी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। और ये हो गया outer shell electron makes bond, valence bond. जब हम लोग ने अभी दो पेज पहले पढ़ा था कि जो आउटर शेल में जो इलेक्ट्रॉन शेयर हो जाते हैं वही ये बैंड है, तो इसी को कहते हैं आउटर शेल। और इसमें खास बात ये है कि अगर ये हाफ फील्ड था तो ये जो एनर्जी लेवल भी होगा ये एकदम बीच में होगा, मतलब थ्री एस भी आधा बटा हुआ होगा, उसके आधा ऊपर खाली होगा और उसके नीचे इलेक्ट्रॉन्स होंगे, और उसी लेवल को बोलते हैं फर्मी एनर्जी। तो इसका थोड़ा हम लोग एक्सप्लेनेशन देख लें। एट जीरो केल्विन टेम्परेचर, मतलब जीरो केल्विन पे ये सब बात हो रहा था, highest energy of outermost shell valence bond is defined as Fermi energy. मतलब जो हाईएस्ट एनर्जी होगा उसको फर्मी एनर्जी बोलते हैं।
At T greater than zero kelvin, मतलब जब टी जीरो केल्विन से बड़ा हो तब क्या होता है, electron may get energy due to thermal agitations. मतलब कि जैसे ही अगर हम लोग जीरो केल्विन से ज़्यादा करेंगे टेम्परेचर तो जो इलेक्ट्रॉन है उसके पास एनर्जी आ जाएगा। अब वो थर्मल एजिटेशन से एनर्जी ले लेगा and hence can have energy more than Fermi energy. और जो फर्मी एनर्जी का लेवल है इसको क्रॉस कर जाएगा तो इलेक्ट्रॉन्स जंप करने लगेगा। सो, अब हम लोग देखते हैं बैंड डायग्राम इन कंडक्टर्स। तो बैंड डायग्राम इन कंडक्टर्स क्या है, कंडक्टर्स जैसे मेटल्स हो गया और इसका वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड ओवरलैप करता है, तो वही conduction band valence band overlap हुआ और यहाँ पे फ्री इलेक्ट्रॉन आ गया, मतलब कि जो वैलेंस बैंड में था वही कंडक्शन बैंड में आ गया और ये जो कंडक्शन बैंड है ये कंडक्ट करवा देगा इलेक्ट्रॉन को, तो फ्री इलेक्ट्रॉन और कंडक्शन इलेक्ट्रॉन इसके बीच वाले पूरे रीजन को हम लोग कहते हैं। और लेकिन metal at T is greater than zero kelvin का ये बात हो रहा है, तो large number of free electrons मतलब कंडक्टिविटी ज़्यादा और रेजिस्टिविटी कम। ये सब सिंपल हम लोग कंडक्टर का भी बात कर रहे हैं, सेमीकंडक्टर पे अभी हम लोग नहीं पहुंचे हैं, तो उसके लिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट। अब सेमीकंडक्टर से पहले हम लोग इंसुलेटर्स के भी बैंड डायग्राम जान लें, तभी हम लोग Semiconductors और आसानी से समझ पाएंगे। तो इंसुलेटर में क्या होता है, ये जो कंडक्शन बैंड है और ये जो वैलेंस बैंड है ये दोनों ओवरलैप करता ही नहीं है, ये दोनों के बीच में एक एनर्जी डिफरेंस आ जाता है और उस एनर्जी डिफरेंस का नाम होता है फॉरबिडन एनर्जी गैप या फर्मी एनर्जी गैप या बॉन्ड गैप, बैंड गैप। तो इसके जो गैप होता है वो फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज़्यादा होता है जनरली इंसुलेटर्स के लिए, ठीक है। और इसका कंडक्शन बैंड एम्प्टी होता है। अब कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन नहीं है तो कंडक्ट ही नहीं होगा, और वैलेंस बैंड में तो ऑफकोर्स इलेक्ट्रॉन होगा ही। सो, ये जो डेल्टा ईजी है ये है difference between minimum energy of conduction band, मतलब कंडक्शन बैंड का मिनिमम एनर्जी। जैसे ये डायग्राम हुआ तो कंडक्शन बैंड का ये मिनिमम एनर्जी है और ये मैक्सिमम एनर्जी है, तो ये मिनिमम एनर्जी इसका लेंगे और वैलेंस बैंड का मैक्सिमम एनर्जी लेंगे और इन दोनों के बीच के डिफरेंस को बोलते हैं डेल्टा ईजी। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ था, difference between minimum energy of CB मतलब conduction band and maximum energy of VB मतलब वैलेंस बैंड, और minimum energy required to convert bounded electron into conducting electron और फ्री इलेक्ट्रॉन, मतलब मिनिमम एनर्जी, उतना एनर्जी चाहिए कि यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन बैठा हो उसको हम लोग अगर एनर्जी दे दें तो वो जंप होके यहाँ पहुँच जाए। इतना ये मिनिमम एनर्जी को बोलते हैं डेल ई जी। ओके, सो अब नेक्स्ट है डेल्टा ई जी, मतलब forbidden energy greater than 5 electron volt होता है और ये बहुत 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 ज़्यादा होता है के कैपिटल टी से। के होता है बोल्ट्जमैन कांस्टेंट और capital T temperature in kelvin. अगर ये नहीं समझ में आ रहा है तो ये क्लास 11 के हीट चैप्टर में हम लोग को पढ़ना था, तो उसको मैं कभी बाद में एक्सप्लेन कर दूँगा, अभी के लिए छोड़। Even thermal agitations of electrons can not provide this high energy. मतलब कि अब हम लोग मेटल में तो बात कर रहे थे कि T greater than 0 kelvin पे हो रहा था, लेकिन इंसुलेटर में नहीं होता है। क्यों? क्योंकि थर्मल एजिटेशंस इलेक्ट्रॉन को उतना प्रोवाइड नहीं करवा पाते जो 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट को भी क्रॉस कर जाए। So electrons remain in valence band, इसीलिए इंसुलेटर इन इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर पाता क्योंकि उसका इलेक्ट्रॉन वैलेंस बैंड में ही रह जाता है। और CB remains empty, no free electron, इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन होता ही नहीं है, तो नो कंडक्टिविटी और रेजिस्टिविटी बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस है इसका करंट के लिए। सो, आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे bond diagram of insulators, bond diagram of semiconductors. तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आप लोग रेडी रहिए। अगर ये आप लोग को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए, नहीं करिए, लेकिन कमेंट ज़रूर करिए आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अपने सारे डाउट्स मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और कौन-कौन से चैप्टर आपको कवर करना है वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं करूँगा। और एनसीईआरटी एक्सप्लेनेशन चाहिए या ऐसे नोट्स से आपको एक्सप्लेनेशन चाहिए ये भी बताइए, मैं आपको करूँगा। सो तब तक के लिए bye, see you in the next video.